एक राजू नाम का मछुआरा था। राजू बहुत गरीब था क्योंकि उसके पास मछली पकड़ने के साधन नहीं थे। वह अपनी पत्नी कमला के साथ एक झोपड़ी में रहता था। एक बार राजू समुद्र के किनारे बैठकर कांटे से मछली फंसने का इंतजार करता है, तभी पानी में कुछ हलचल सी होती है।
लगता है आज कोई बड़ी मछली फंसी है, कांटा बहुत भारी है।
राजू देखता है कि वो मछली देखने में कोई साधारण मछली नहीं दिख रही थी।
ए मछुआरे, मुझे छोड़ दे, मुझे जाने दे।
राजू मछली को बोलती देख डर जाता है।
मछली भी कभी बोलती है क्या?
ओ मछुआरे, जल्दी कर, पानी से बाहर मेरा दम घुट रहा है।
मछली को बोलता देख राजू उसे पानी में छोड़ देता है और मछली लंबी सांस लेती है।
तुमने मुझे जीवन दान दिया, चाहता तो तू मुझे बाजार में बेचकर अच्छे पैसे कमा सकता था, पर तूने ऐसा नहीं किया।
तो सुबह से कोई भी मछली नहीं फंसी। तुम एक तो फंसी थी, तुम्हें भी मैंने छोड़ दिया। अब मैं बाजार में बेचने को क्या लेकर जाऊं?
मछुआरे, मैं इच्छापूर्ति मछली हूँ, मैं तुम्हारी कोई भी तीन इच्छा पूरी कर सकती हूँ।
क्या तुम सच बोल रही हो? जो जो मैं चाहता हूं तुम वो मुझे तो दोगी। मांग कर तो देखो। तो मेरी पहली इच्छा है कि मेरी पत्नी बहुत बीमार रहती है, वो खटिया से उठ भी नहीं सकती। पता नहीं उसे कौन सी बीमारी ने पकड़ रखा है। बस यही मेरी पहली इच्छा है कि मेरी पत्नी पूरी तरह से स्वस्थ हो जाए।
ठीक है मछुआरे, मैं तेरी इच्छा यह पूरी करती हूँ। अब बता तेरी दूसरी इच्छा।
अभी मैं दूसरे इच्छा नहीं बता सकता, पहले मैं घर जाकर देखता हूं कि मेरी इच्छा पूरी हुई भी है या नहीं।
ठीक है मछुआरे, जब भी तुझे दूसरी इच्छा मांगनी हो तो यहीं इसी जगह आ जाना और मुझे पुकारना सुनहरी मछली के नाम से।
इतना कहकर मछली समुद्र की गहराइयों में चली जाती है और वहां राजू मछुआरा घर पहुंचता है तो देखता है।
पिताजी, पिताजी देखो तो जरा माँ को, कितनी स्वस्थ दिख रही है।
ये सब उस जादुई मछली की वजह से हुआ है।
राजू उस जादुई मछली के बारे में सब बता देता है कि कैसे उसको वो मिली और उसने उसकी तीन इच्छा पूरी करने को कहा।
पिताजी, ये आपने क्या किया? आप चाहते तो हमारे लिए ढेर सारा खाना मांग सकते थे।
मेरे प्यारे बच्चों, कान से सुनो, अगर हमारे शरीर में जान है और हम स्वस्थ है तो हम अपनी ऐसी इच्छाएं कभी भी पूरी कर सकते हैं।
हाँ, तुम्हारे पिताजी बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं। क्या तुम सब मुझे स्वस्थ देखकर खुश नहीं हो क्या?
हाँ माँ, तुम ठीक हो गई, इससे बढ़कर कुछ नहीं है। सभी बच्चे अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं।
राजू रोज की तरह समुद्र पर मछली पकड़ने के लिए जा ही रहा होता है तो उसका मछली पकड़ने वाला कांटा टूट जाता है।
हे भगवान, इसको भी अभी टूटना था क्या? अब मैं क्या करूं, कैसे मछली पकड़ूंगा? तभी उसी सुनहरी मछली का ध्यान आता है। क्यों ना मैं उस सुनहरी मछली के पास जाकर अपनी दूसरी इच्छा पूरी करने को कहूं।
राजू समुद्र के किनारे जाकर खड़ा हो जाता है और उस सुनहरी मछली को बुलाता है।
सुनो सुनहरी मछली, कहाँ हो तुम? मुझे तुम्हारी बहुत जरूरत है।
मछली वहां आ जाती है।
बोल मछुआरे, अपनी दूसरी इच्छा क्या चाहता है?
मेरा मछली पकड़ने का कांटा पुराना होने के कारण टूट गया है, तो मेरी दूसरी इच्छा है कि मेरे पास एक मछली पकड़ने का कांटा हो।
मछुआरे, तेरी दूसरी इच्छा मैं पूरी करती हूँ।
तभी राजू देखता है कि उसके सामने एक मछली पकड़ने का कांटा रखा है जो दिखने में बहुत ही मजबूत लग रहा था, पर उसे ये नहीं पता था कि चुपके से उसके गांव का ही एक आदमी शंकर देख रहा है और उसने उसकी और मछली की सारी बातें सुन ली थी। अगर मेरे हाथ वो सुनहरी मछली लग जाए, मैं तो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन जाऊंगा। यह राजू तो बुद्धू है, इसने मांगा भी तो क्या एक छोटा सा मछली पकड़ने का कांटा। शंकर मछली वाली बात अपने साथियों को भी बता देता है। शंकर और उसके सभी साथी मिलकर समुद्र में वह सुनहरी मछली पकड़ने लगते हैं, पर उन्हें वह मछली नहीं मिलती। वहां राजू घर में परेशान सा बैठा था।
क्या हुआ जी, आप इतने परेशान क्यों लग रहे हो?
मेरे दिमाग में बार बार एक ही बात घूम रही है, क्या मैंने सही किया? हम इतने गरीब हैं कि कभी कभी खाने को घर में कुछ नहीं होता।
पिताजी, अभी भी कुछ नहीं बिगाड़ा, आप चाहो तो मछली से तीसरी इच्छा में कोई बड़ा महल, हीरा ज्वेल्स मांग सकते हो।
मगर लालच करना अच्छी बात नहीं है।
वह शंकर के जाल में वह मछली फंस जाती है। मिल गई, मिल गई, आखिर इच्छा पूरी करने वाली मछली मिल ही गई।
छोड़ दो मुझे, जाने दो, नहीं तो मैं मर जाऊंगी।